Hello guys, welcome back to Sahu Foundations. मेरा नाम है संजीव और चलिए आज की BYLAWS की क्लास स्टार्ट करते हैं। अगर आपको बीच में कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। Now let's start this video.
Hello everyone, welcome to architecture bylaws series. और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लैंड यूज़ का क्लासिफिकेशन और उनका परमिसिबल यूजेस। तो सबसे पहले आइए जानते हैं कि building bylaws होता क्या है। So building bylaws are nothing, they are just a set of rules जो कि एक डेवलपर को फॉलो करना होता है during his development of the project. दूसरा ये चीज़ है कि अगर कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होगा तो सिटीज़ में आपका बहुत ही रैंडम और हैफेजेड डेवलपमेंट होगा। जैसे अगर कोई एक जगह सिर्फ रेसिडेंशियल ही बना रहा है तो वहाँ सिर्फ रेसिडेंशियल ही होगा, जबकि आपको ये पता है कि सिर्फ वहाँ पे रेसिडेंशियल ही नहीं हो सकता, वहाँ पे स्कूल रहना चाहिए, हॉस्पिटल्स होना चाहिए, मार्केट एरिया होना चाहिए। सो ये सब चीज़ कैसे एक साथ कोएग्जिस्ट करेगा वो चीज़ हमें BYLAWS से पता चलता है। नेक्स्ट ये है कि BYLAWS जो है हमारा टाउन प्लानिंग अथॉरिटी के द्वारा बनाया जाता है। तो ये टाउन प्लानर्स होते हैं या फिर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस हो गए या जो लोकल गवर्निंग अथॉरिटीज़ होती है किसी स्टेट की, वो मिलके building bylaws को बनाती हैं। और ये सिर्फ हमारे सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को ही कवर नहीं करते हैं, ये आपके बिल्डिंग के ए टू जेड सारी चीज़ों को लेके चलते हैं। जैसे हमारा हाइट हो गया, बिल्डिंग का कवरेज कितना होगा, लिमिटेशंस कैसी होंगी, उनमें क्या-क्या एमिनिटीज़ रहनी चाहिए जो मैंडेटरी है, तो वो सारी चीज़ें हमें building bylaws से पता चलती है। नेक्स्ट, building bylaws का पर्पस क्या है? तो building bylaws हमें इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि ना ही सिर्फ ये सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को फॉलो करता है बल्कि ये एस्थेटिक सेंस को भी देखता है। नेक्स्ट ये हो गया कि BYLAWS ये चीज़ भी गवर्न करता है कि आप जितना ग्राउंड कवरेज कर रहे हो उतना ओपन स्पेसेस भी रहना चाहिए, क्योंकि अगर ओपन स्पेस नहीं रहेगा तो आप खुद ही सोचिए, बहुत सारे अगर बिल्डिंग्स एक ही जगह पे बनते रहेंगे और वहाँ पे कुछ ओपनिंग्स वैसा नहीं रहेगा, या ओपन स्पेसेस लाइक पार्क्स हो गए, प्लेग्राउंड्स हो गए, कुछ भी कम्युनिटी एरिया हो गया, तो वो एक कॉन्क्रीट जंगल बन जाएगा या अर्बन जंगल बन जाएगा। तो उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए या उस चीज़ को कैसे प्रॉपरली करें ताकि हमारा जो ओपन स्पेस है और जो हमारा बिल्डिंग्स है उसका एक रेशियो मेंटेन रहे, उस चीज़ के लिए हमें BYLAWS की ज़रूरत है। दूसरा ये कि BYLAWS में ये सारे रूल्स भी है कि हम कैसे मैक्स टू मैक्स डेवलपमेंट कर सकते हैं हमारे खुद के लिए with minimum harm to the environment. So आज का हमारा मेजर टॉपिक्स होगा land use classification and permissible uses. तो उसमें हमारे दो पार्ट्स हैं, पहला जोनिंग हो गया, दूसरा डिफरेंट यूजेस ऑफ लैंड। तो सबसे पहले वी हैव द जोनिंग। तो जोनिंग में क्या होता है कि जो हमारे डिफरेंट जोन्स होता है like residential, commercial, industrial, administrative, institutional, open spaces, transportation, green belts, natural drainages, water bodies, तो उनका क्या जोनल बाउंड्रीज होगा और वो कैसे एक साथ एग्जिस्ट करेंगे, उनका भी टेबल 4 में दिया हुआ है सारा reference, so you can look through it, जो हमारे आगे की वीडियो में आपको दिखाएंगे।
Next we have the different uses of land. तो अब जैसे आपका है कि कोई भी जगह पे, जैसे मैंने आपको बताया कि कोई एक चीज़ ही इकट्ठा करके हम लोग नहीं रख सकते, तो जैसे मास्टर प्लान जब बनता है तो उस समय सारे जोन्स को अलग-अलग कैटेगराइज किया जाता है ताकि हर जगह इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो सारे एमिनिटीज़ का या सारे फैसिलिटीज़ का। तो वो भी आपको नीचे टेबल में दिया हुआ है एंड अकॉर्डिंगली वो आपका कॉलम्स भी ऐसे बना हुआ है कि कौन सा कहाँ पे रहना चाहिए और किसका किसके साथ रहता है। सो वो आपको आगे की वीडियो में नेक्स्ट स्लाइड्स में आपको दिख जाएंगे। देन नेक्स्ट, अगर आपको कुछ स्पेशल जगह चाहिए तो वहाँ पे आपको अलग से परमिशन लेना पड़ता है इन राइटिंग या फिर रिकॉर्डिंग फ्रॉम दी अथॉरिटी कि आपको वहाँ पे उस चीज़ को बनाना है, क्योंकि building bylaws में वो सारी चीज़ पहले से स्पेसिफाइड है, जो कि आप आगे देखेंगे कि कौन सी जगह पे क्या चीज़ होनी चाहिए। बट आपको अगर वहाँ पे चेंज करना है in case due to some reason आपको वहाँ कुछ और बनवाना है तो, तो वो हमें अथॉरिटी से परमिशन लेना होता है। नेक्स्ट, हमारा अगर रेसिडेंशियल बिल्डिंग हमें बनाना है इन एन एग्रीकल्चर एरिया, मतलब जहाँ पे हमारा एग्रीकल्चर यूनिट है वहाँ पे अगर हमें रेसिडेंशियल जैसे फार्म हाउस लोग बनाते हैं तो उसके भी कुछ कंडीशन होते हैं, जैसे आपका लैंड जो है वो लीज होल्ड लैंड नहीं होना चाहिए, उसका कवरेज मोर देन 20% नहीं होना चाहिए, बिल्डिंग का हाइट 7 मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, and also 60% of the land जो है वो आपका एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए होना चाहिए, क्योंकि उसका मेन पहले एम तो वही था कि वो एग्रीकल्चर लैंड है बट वहाँ पे आपको घर बनाना है, तो ये सारे कंडीशंस आपको फॉलो करने होंगे। नेक्स्ट, मिक्स्ड यूज लैंड भी आपको परमिटेड हो सकता है again if authorise by the authority. तो यहाँ पे भी आपका कंडीशन होता है कि जो कवर है वो two by third of the total floor area होना चाहिए और उसका जो एंसिलरी यूज़ है वो one by third of the total floor area होना चाहिए। और अगर वो इन केस ऑफ गवर्नमेंट या गवर्नमेंट स्पॉन्सर्स प्रोजेक्ट है तो उसमें थोड़ा लैंड एरिया को या लैंड क्राइटेरिया को रिलैक्स कर दिया जाता है, वो भी हमारा टेबल 4 में मेंशन्ड है। सो, जहाँ पे डेवलपमेंट प्लान आपका फाइनलाइज नहीं हुआ होता है या जहाँ का मास्टर प्लान नहीं बना हुआ होता है तो उसमें आप अकॉर्डिंगली फिर अपना अप्रूवल दे सकते हैं कि आपको यहाँ पे क्या चाहिए। बट अगेन मैक्सिमम जगह का ऑलरेडी वो बना हुआ रहता है, सो अगर आपको एक्स्ट्रा बनाना है तो उसमें कुछ अलग से फीस रखते हैं। ऑल्सो अथॉरिटी को वो सेटिस्फैक्शन होना चाहिए कि वो चीज़ वहाँ पे नीडेड है। नेक्स्ट, आपका डिफरेंट यूजेस ऑफ लैंड, जो मैं आपको टेबल के बारे में बता रही थी कि कैसे डिफरेंट लैंड्स में कैटेगराइज होता है या उसका कैसे डिफरेंट यूजेस निकलता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आर रेसिडेंशियल के लिए है, देन कमर्शियल है, इंडस्ट्रियल है, पब्लिक एंड सेमी पब्लिक है, ट्रांसपोर्टेशन के लिए है, ग्रीन बेल्ट के लिए है, इको सेंसिटिव एरिया है, कॉम्पोजिट यूज़ है, कॉम्पोजिट यूज़ टू है, देन एग्रीकल्चरल यूज़ है। तो ये जो आपको सारे टेबल्स दिख रहे हैं ये आपके जो डिफरेंट लैंड के यूजेस है और उनका कहाँ परमिसिबल है, वो कहाँ कहाँ एरिया में परमिटेड है। जैसे आपका art gallery museum exhibition centre हुआ तो वो आपका रेसिडेंशियल वाले एरिया में हो सकता है, उस जोन में हो सकता है, कमर्शियल जोन में हो सकता है, देन आपका पब्लिक सेमी पब्लिक एरिया में हो सकता है।
बट अगेन इंडस्ट्रियल एरिया में उसका कोई यूज़ नहीं है क्योंकि वहाँ पे म्यूजियम या फिर आर्ट गैलरी कौन विजिट करेगा। सो, इस टेबल के according you can look up to कि कहाँ पे किस लैंड का यूज़ होता है और किसको किसके साथ हम कोएग्जिस्ट करके रख सकते हैं। सो, ये हमारा BYLAWS में ऑलरेडी दिया हुआ है। ये नेक्स्ट स्लाइड में अगेन आपका सारा एक एक चीज़ दिया हुआ है। डिफेंस हो गया, डेयरी हो गया, डिस्पेंसरी, इलेक्ट्रिक सबस्टेशन, विलेजेस हो गया, फेयर ग्राउंड हो गया, फिल्म स्टूडियो हो गया, फिश क्योरिंग हो गया, फॉरेस्ट हो गया, पेट्रोलियम एरिया हो गया, होटल्स हो गया, इंडोर गेम हुआ, jail, junkyard, orphanage, open air theatre, oil depot, planetarium, सारा कुछ यहाँ ए टू जेड मेंशनड है हमारा BYLAWS में। So you can look up to these. Again यहाँ पे भी हमारा सारा चीज़ दिया हुआ है, professional office for residents of the premise, public library, radio centre, schools, फिर ट्रक टर्मिनल, वेंडिंग मशीन्स, फिर सेक्टर यूनिट, होलसेल ट्रेड, फिर wireless areas, transmission towers, zoological parks. तो आप देखेंगे कि जितना भी आप एलिमेंट्स देखते हैं जो कि एग्जिस्ट कर रहा होता है, चाहे वो आपका ट्रांसफार्मर हो या फिर मोबाइल टावर्स हो, वो सारी चीज़ें BYLAWS में ऑलरेडी स्पेसिफाइड होती है। तो you can go through these tables and आप थोड़ा और क्लियर कर सकते हैं कि कौन से जोन में कौन सा चीज़ परमिटेड है, तो आपको एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि कौन सा लैंड किस चीज़ के लिए डेजिग्नेट हो सकता है जब आप एक मास्टर प्लान को देखोगे। So that is it for today's video, और अगले वीडियो में हम और जनरल स्टैंडर्ड्स को कवर अप करेंगे जो हमारे अगले पार्ट में है। So till then, thank you so much.
तो आई होप सो गाइज आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको अपने घर के लिए किसी भी तरह के आर्किटेक्चरल वर्क या फिर इंटीरियर वर्क की रिक्वायरमेंट हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा वेबसाइट एड्रेस हो गया Sahu Foundations डॉट कॉम, जिसके अंदर आप हमारे प्रीवियस वर्क भी चेक कर सकते हैं और मेरी सारी डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। हम लोग सारे आर्किटेक्चरल प्लानिंग्स और इंटीरियर वर्क्स करते हैं, डिज़ाइनिंग से लेकर एग्जीक्यूशन तक। और अगर आप एक इंटीरियर डिज़ाइनिंग स्टूडेंट हो या इंटीरियर डिज़ाइनिंग सीखना चाहते हो तो भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। हम लोग इंटीरियर डिज़ाइनिंग सिखलाते हैं अपने स्टूडेंट्स को, जिसके अंदर हम लोग सारी चीज़ें उन्हें सिखलाते हैं ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। जैसे कि सारे सॉफ्टवेयर्स हो गए, सॉफ्टवेयर्स में आपका three D, two D, graphical softwares, हर एक चीज़ काफ़ी डेप्थ के अंदर सिखाया जाता है, from the basics to the advance level. उसके बाद हम लोग सारे थ्योरी सब्जेक्ट्स आपको सिखलाते हैं, हर एक मटेरियल्स के बारे में सिखलाते हैं। बीस से भी ज़्यादा वीडियोस उसके ऊपर है और काफ़ी लॉन्ग लेक्चर्स आपको दिया गया है इन डेप्थ इन सारे मटेरियल्स के बारे में। उसके बाद हम लोग साइट एग्जीक्यूशन दिखलाते हैं कि किस तरीके से साइट एग्जीक्यूट किया जाता है from design to the execution. उसके बाद हम लोग आपको कंप्लीट रियल प्रोजेक्ट्स अपने दिखलाते हैं जो कि हमने वर्क्स किए हुए हैं। और उसके बाद हम लोग अगर आपको इंटीरियर डिज़ाइनिंग बिजनेस स्टार्ट करना हो उसके ऊपर भी वीडियोस देते हैं, जिसके अंदर आप जानेंगे कि कैसे आप इंटीरियर डिज़ाइन के बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं खुद से।
उसके बाद हम लोग आपको कंप्लीट कॉस्टिंग और एस्टिमेशन सिखाते हैं, जिसके अंदर किसी भी एरिया का कॉस्टिंग एस्टिमेशन आप निकाल सकते हो और from the scratch to the advance level आप सारे चीज़ों को खुद से हैंडल कर सकते हो। उसकी डिटेल्स भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रहा हूँ, आप चेक कर सकते हो और इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। कोर्स काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस के अंदर है और सारे सपोर्ट सिस्टम हम लोग देते हैं। जो भी स्टूडेंट्स इस कोर्स के अंदर अच्छा परफॉर्म करेंगे वो मुझे डायरेक्टली कांटेक्ट भी कर सकते हैं और प्लेसमेंट की भी गारंटी हम लोग लेते हैं, क्योंकि जिस भी स्टूडेंट का परफॉर्मेंस अच्छा होता है उनको हम लोग अपने फर्म्स में रखते हैं और हम लोग एक सर्टिफिकेट भी देते हैं at the end of this course. तो उसकी भी डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू गाइस।